Hello everyone, Good morning, Namaste, सबकी दिपावली बहुत पच्छे से हुई है, तो सभी को शुब कामने हैं, मेरा आज का टॉपिक है, तीसरे वीक का पहला टॉपिक, क्या भारती संसुर्ती में साडी का महत्वक क्या है, और क्या इसे पहनना जरूरी है, जी मैं कहती हूँ, हाँ, क्यों जरूरी ह क्योंकि हमारी पहचान है साडी, किसी और देश में साडी नहीं पहनी जाती, सिर्फ इंडिया में, और वो भी सबी स्टेट की सबकी पहने का तरीका भी अलग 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 है, उनका सबका एक रंग, रूप सब डिजाइन सब भी अलग अलग है, अभी कोटा साडी जैसे रा अलग अलग क्वालिटी बन दिये, और बनारसी साडी उतर प्रदेश की बहुत ही फेमस है, वो भी सिल्क में, तो एक साडी ऐसी चीज़े जो हर कोई पहन सकता है, उसके लिए कोई किसी का गवार या पडाली का होना भी जरूरी नहीं है, और हमारी जो अभी राष्ट्रप है, वो बिजनेस हुमन है, वो भी साडी पहनती है, और सिंपल इतनी, जितनी उंची है, वो उतनी सिंपल साडी पहनती है, तो मुझे लग रहा है कि हमारी संस्कृति का साडी में महत्वा, साडी का महत्वा बहुत है, और इसका जो एक पहले जमाने से भी आता है, और महा ब जो ड्रेस समय साढ़ी 5 वे नंबर प्याती है कि सबसे बड़ी साढ़ी आती है 5 और 2 मिटि में तो इसको हर कोई पहना सकता है उसके लिए कोई किसी का स्टैंडर्ड लेवल की कोई जरूरत में सब को अपने सब से साड़ी पहन सकते हैं मुझे लगता है कि यह पहना जरूरी है कि वोकेशनली में जो एक चीज आती है साड़ी आती है पूजा पार्ट में भी देखो तो हम लोग साड़ी पहन के ही बेढ़ते हैं और यह सिर्फ हमारा इंडियन ही है ड्रेस और इंडियन कल्चर में ही साड़ी आती है पहनी और किसी और कंट्री में नहीं है दूसरे कंट्री वाले भी हमारे इंडिया से ही साड़ी लेके जाके प कोई किसी का पड़ा लिका मोडरान होना थाई क्वालिटी होना कोई इसका कोई स्टेंडर्ड नहीं समझना चाहिए जितना हम साड़ी पैंके रहते उतना हमें अलग खुशी मैसूस होती है तो थैंक्यू एवरिवन